CSK की कप्तानी से हटे MS धोनी रितुराज गायकवाड संभालेंगे जिम्मेदारी जी हाँ चलनाई सुपरकिंग ने IPL 2024 से ठीक पहले एक बड़ा बदलाव किया है CSK ने रितुराज गायकवाड को नया कप्तान गोसित किया है अब महेंदर सिंग धोनी टीम की कप्तानी नहीं करेंगे धोनी लंबे वक्त तक टीम के कप्तान रहे उनकी कप्तानी में CSK ने पांच बार खिताब जीता लेकिन अब वे इस जिद्मेदारी को नहीं संभालेंगे धोनी का कपतानी के साथ साथ बेल्टिंग में भी अच्छा रिकोर्ड रहा है रितुराज गायकवार्ट पर अप्तिभा साली खेलारी हैं इसी वज़े से मेनेजमेंट ने उन पर भरोसा जताया है आई पिल से ठीक पहले धोनी के फैंस को बड़ा धटका लगा है धोनी ने चन्नाई सुपर कीम के कपतानी छोड़ दी है अब उनकी जगार रितुराज गायकवार्ट टीम की कमांड सबालेंगे धोनी आई पिल 2008 से ही टीम के साथ बने हुए हैं चन्नाई ने धोनी की कपतानी में अभी तक 5 बार खिताब जीता है CSK ने 2010, 2011, 2018, 2021 और 2023 में आई पिल का खिताब जीता है CSK ने पिछले सीजन में फाइनल में गुजराट टाइटन्स को हराया था चन्नाई ने यह मुकाबला 5 विकेट से जीता था चन्नाई सुपर कीम ने टीम की कपतानी को लेकर बयान जारी किया है CSK ने बताया महेंदर सिंग धोनी ने आई पिल 2024 से पहले टीम की कपतानी रितुराज गायकवाड को सौप दी है गायकवाड 2019 से टीम के साथ जुरे हैं वे अब तक 52 मैच खेल चुके हैं उन्होंने पिछले सीजन के 16 मैचों में 590 रन बनाई थे इस सीजन में रितुराज गायकवाड का सर्व स्रेश्ट 92 रन का स्कोर रहा था रितुराज गायकवाड ने पहली बार 2020 में IPL मैच खेला था उन्हें इस सीजन के 6 मुकाबलों में खेलने का मौका मिला था उन्हें था स्क्रीण के बार 2020 में IPL